हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल Mamta Creation में और मैं हूं ममता। फ्रेंड्स, आज मैं आपको बहुत ही स्पेशल रेसिपी बताने वाली हूं जो है Dal Pakwan. फ्रेंड्स, आज मैं आपको Dal Pakwan की रेसिपी बताने वाली हूं जो कि बहुत ही इजी होती है और झटपट हम अपने घर पे Dal Pakwan की रेसिपी बना सकते हैं।
अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना और मेरे चैनल को Subscribe ज़रूर करना। तो आइए बनाते हैं। दाल बनाने के लिए मैंने चना की दाल को लिया था, जिसे मैंने रात को पानी में भिगो के रख दिया था।
चनों की दाल को हमें पाँच से छः घंटे तक भिगो के रखना है। मैंने इसे रात को भिगो के रखा है जिससे कि ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो गई है। और अब हमें इसे कुकर में डाल के उबालना है दो सीटी आने तक। और मैंने गैस पे कुकर रख दिया है और इसके अंदर मैंने दाल को डाल दिया है। और अब इसके अंदर दो गिलास पानी डालना है। आपको दाल पतली चाहिए या जाड़ी, आप अपने हिसाब से ही पानी डाल लें। और अब इसके अंदर मैंने आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाला है और आधा चम्मच नमक डाला है और एक चम्मच घी डाला है। और अब कुकर का ढक्कन बंद कर देना है और दो सीटी आने तक इसको उबालना है। तो यहाँ पे ये कुकर की एक सीटी आ गई है और ये दोनों सीटी भी यहाँ पे आ गई है। अब हमें गैस को बंद कर देना है। तो अब यहाँ तड़का लगाने के लिए मैंने जो लिया है उसमें हरी मिर्च जिसको बारीक कटा है और प्याज, एक टमाटर, लहसुन की कलियाँ और एक हरी मिर्च को मैंने लंबे लंबे टुकड़ों में काटा है। इन सबको बारीक काटना है। और अब पकवान बनाने के लिए मैंने लिया है मैदा। फ्रेंड्स, तीन कटोरी मैदे में हमें आधा चम्मच नमक डालना है। आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। और ये है अजवाइन, जिनको हमें हाथ से मसल कर डालना है। इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है पकवान में। और एक बड़ा चम्मच तेल। अब इन सबको हाथ से अच्छे से मिला लेना है और फिर धीरे धीरे पानी डाल के एक अच्छा सा डो तैयार करना है हमें।
आटा हमारा ना ही ज़्यादा गीला होना चाहिए और ना ही ज़्यादा सख्त होना चाहिए, नॉर्मल आटा गूँथना चाहिए। और ये हमारा डो यहाँ पे तैयार हो गया है। इस पे मैं थोड़ा सा तेल लगा के दस मिनट के लिए रख दूँगी। यहाँ पे सूती कपड़ा रख के इसको मैंने दस मिनट के लिए रेस्ट के लिए रखा है। और यहाँ पे हमारे दाल भी अच्छे से उबल गई है। अब हम इस इसमें तड़का लगाएंगे। मैंने गैस पे कढ़ाई रख दी है और इसमें मैंने तीन बड़े चम्मच तेल डाला है। तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। और अब मैंने इसमें थोड़ी सी हींग और जीरा डाला है। और अब इसके अंदर मैं लहसुन ऐड करूँगी। लहसुन को डालने के बाद अब इसमें ये लंबी लंबी काटी हुई हरी मिर्च, इसको भी मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी। और ये प्याज, इसको भी इसके अंदर डालना है। इनको अच्छे से पकाना है। और अब इसके अंदर हमें सूखे मसाले, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच नमक और आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर, इन सबको अच्छे से मिला के पकाना है। और एक कटा हुआ टमाटर भी इसके अंदर हम ऐड कर देंगे। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमारा मसाला कितना अच्छा भुन के तैयार हुआ है तड़का लगाने के लिए। इसको थोड़ी देर और पकाना है ताकि इन सारे मसालों का कच्चापन चला जाए और ये अच्छे से फ्राई हो जाए, पक जाए। और अभी ये हमारा मसाला अच्छे से पक गया है। अब इसके अंदर हम दाल ऐड कर देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, अब मैंने इसको इसके अंदर दाल ऐड कर दी है। इसको अच्छे से मिलाएंगे और पाँच पाँच से सात मिनट तक इसको और पकने देंगे। ये देखिए कितनी अच्छी दाल हमारी बन के तैयार हुई है, आप देख सकते हैं।
अब इसको हम अच्छे से मथ लेंगे मथनी से। इसको मैंने अच्छे से झोंक दिया है। और अब हम, अब मैंने इसके अंदर एक चम्मच घी डाला है, इससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। और ऊपर से मैंने धनिया पत्ता डाल दिया है। ये दाल हमारी बनके तैयार तैयार हो गई। इसको ढक्कन लगा के साइड में रख देंगे। और हम पकवान तलने के लिए मैंने एक कढ़ाई में तेल डाला है। तेल हमारा गर्म हो रहा है जब तक हम अपने आटे को देख लेते हैं। ये डो भी हमारा अच्छे से तैयार हो गया है। दस मिनट बाद आप देख सकते हैं हम, और हमें इस तरह से इतना आटा लेके इसकी एक लोई बनानी है और इसको हमें बेलना है। अभी इसको पतला बेलना है, काफ़ी बड़ा पकवान बनाना है हमें। ये देखिए हमारा पकवान बन के तैयार हो गया है। और अब हम एक नुकीले चम्मच की सहायता से इसके अंदर छेद करेंगे। मैगी या नूडल्स खाने वाला चम्मच होता है ना, उससे हम इसके अंदर छेद करेंगे ताकि ये हमारा जिस, अब इसको हम तेल में फ्राई करेंगे ना, जिससे ये फूलेगा नहीं। तेल हमारा गर्म हो गया, इसके अंदर मैंने पकवान को डाल दिया है। और इस तरह से हमें तेल के अंदर पकवान को इस तरह से दबाते रहना है, क्योंकि तेल में डालने के बाद पकवान ऊपर आ जाता है और अच्छे से पकता नहीं है। इसलिए चम्मच की सहायता से या छलनी की सहायता से ये पकवान हमारा पक रहा है अच्छे से। तब तक हम अपना दूसरा पकवान तैयार कर लेते हैं बेल कर। इसके अंदर भी हमें ऐसे छेद करने हैं जिससे कि ये हमारा फूलेगा नहीं और बहुत ही करारा बनेगा। ये पकवान हमारा कितना अच्छा बन के तैयार हुआ है, आप देख सकते हैं। इसको एक प्लेट में डाल देंगे और दूसरा पकवान भी हम तेल के अंदर डाल देंगे और इसको भी अच्छे से पकने देंगे।
इसको वापस उल्टा करके भी अच्छे से पकाना है। ये देखिए कितना अच्छा हमारा पकवान पक के अच्छे से बहुत ही कुरकुरा और बहुत ही करारा पकवान बन के तैयार हुआ है। आप भी अपने घर पे इस तरह से Dal Pakwan बना सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही सरल है इसे बनाना घर पे। लीजिए फ्रेंड्स, पकवान हमारे अच्छे से बनके तैयार हुए हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और मेरे चैनल को Subscribe ज़रूर करें और घंटी वाले बटन को भी ज़रूर दबाएं जिससे कि आपको मेरे हर वीडियो के नोटिफिकेशन मिल सके। And thanks for watching Mamta Creation.